वाडी पुलिस स्टेशन की हद में खड़गांव रोड स्थित देसी भट्टी के आगे एक युवक को बाप बेटों ने मिलकर बेरहमी से जानलेवा हमला करने का प्रकार सामने आया है। पूरे क्षेत्र में हाहाकार मच गया।
पुलिस सूत्रों के अनुसार घायल अक्षय उर्फ अक्की चौहान उम्र 28 साल गणेश नगर दाबा का रहने वाला है। उसका दोस्त जावेद शेख मित्रों के साथ दो दिन पहले शिवाजी नगर दुर्गा माता मंदिर क्षेत्र में बैठकर शराब पी रहा था। उस बीच आरोपी रवि विलास धांडे ने जावेद को कहा कि तू पटेल बन रहा है क्या, ज्यादा शाना बन रहा है क्या? ऐसा बोलकर जावेद के गाल पर तीन से चार बार थप्पड़ मार दिए। शनिवार दिनांक 17 अक्टूबर को दोपहर लगभग दो बजे घायल अक्षय ने आरोपी रवि धांडे को फोन कर मिलने बुलाया और उससे पूछा, तूने जावेद को क्यों मारा? आरोपी रवि धांडे ने कहा, मैं तुझे शाम को देख लूंगा, और वहां से भाग गया। उसके बाद अक्षय को आरोपी रवि धांडे का फोन आया, तब घायल अक्षय चौहान, जावेद शेख और शिकायतकर्ता रितेश चौहान तीनों खड़गांव रोड टर्निंग पर देसी भट्टी की दुकान के सामने थे। आरोपी रवि धांडे ने अपने भाई बुद्ध धांडे और उसके पिता विलास धांडे के साथ मिलकर साजिश रची और अक्षय चौहान के सिर में धारदार शस्त्र से वार कर दिया। आरोपी बुद्ध धांडे ने उस पर तलवार से वार किया। इसके अलावा आरोपी विलास धांडे ने घायल को लोहे की रॉड से जान से मारने की कोशिश की। उन्होंने घायल अक्षय के साथ जावेद शेख और शिकायतकर्ता को मारने की कोशिश की। शिकायतकर्ता की रिपोर्ट के आधार पर वाड़ी पुलिस ने आईपीसी की धारा 307 और 34 के तहत मामला दर्ज किया है। आरोपी रवि विलास धांडे, बुद्ध रत्न और बुद्ध विलास धांडे को चिकित्सीय परीक्षण कर गिरफ्तार किया गया है। मामले का आरोपी रवि विलास धांडे पहले से ही हिस्ट्री शीटर रिकॉर्ड में अपराधी है और उसके खिलाफ शरीर और संपत्ति को लेकर आरोप लगाए गए हैं। रवि धांडे के पिता विलास धांडे अभी तक फरार है। पुलिस आरोपियों से पूछताछ कर रही है। इस दौरान घटनास्थल पर पुलिस उपायुक्त नूरुल हसन, सहायक पुलिस आयुक्त Vijay Marathe, PI Rajendra Pathak, crime PI Deepak Patil, API Devidas Chopde, PSI Shashikant Chipde, crime PSI Sanket Chaudhary और गवई मौके पर मौजूद थे। आरोपी को गिरफ्तार कर अदालत में पेश किया गया है। दरअसल कोरोना के भयानक स्थिति में क्षेत्र में अपराध शांत था। हालांकि वाड़ी क्षेत्र में अपराध पर नियंत्रण की कमी के कारण अपराध बढ़ रहा है। बदमाश आपस में आते हैं, दारू पीते हैं, व्यसन करते हैं और आपस में लड़ाई करते हैं। इस पर वरिष्ठ पुलिस अधिकारियों को क्षेत्र में गांजा और अवैध शराब की बिक्री पर अंकुश लगाने की आवश्यकता है। वाड़ी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट, INBCN news nagpur.